आज हम बात करेगा ब्लेक सोल्ट के उपर एम आई मेडिसिन इन्फर्मेशन एटुजट चैनल पर आज आप लोग के बीज में एक और नेया वीडियो लेके आया है यह होगा कैच का स्प्रिंग क्लार साथ की ब्लेक सोल्ट इसका प्राइस होता है 45 रुपीश यह ब्लेक सोल्ट बहुत फेडामन चीज है बहुत फेडामन तो यह मेडिकल तार पर आगर आपको दिखाए जाए मतलब इसको ब्लेक सोल्ट के तरह से दिखाए जाए तो यह नमक खाने में नमक है लेकिन यह अगर दुसरा ताइप से आपको दिखाए देगा तो यह मेडिक इलाज करता है तो बच करते है ब्लेक सोल क्या है कहां मिलता है कितना प्रोकर क्या होता है और आपका क्या क्या इसका क्या क्या बीमारी का ये काम करता है और इसका क्या साई रेफिक है सब कुछ बत करेगा देखते रहे वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन इसका बारे में पुरा जानकारी देगा इस वीडियो में कलर नमक क्या है ब्लैक सोल्ट कलर नमक एक विख्यू प्रोकर का राक सोल्ट है जिसका होनन कोई स्थानों के लिए किया जाता है इसमें सोडियम कलराइड जैसे कोई कॉमपाउंट होता है जो इस नमक को रंग और सुगन प्रोड़न करता है इसे कोई तरह से जाना जाता है उसे ब्लैक सोल्ट, पिंक सोल्ट या राक सोल्ट अधी ये हिमलोय की प्रप्रप्र प्रप्रप्र किया जाने की वजह से इसे हिमलोयन रक सोल्ट भी कहा जाता है ज़्यतार कलर्द नमक का उपजुक ड़किन इस यांक में किया जाता है आईरन और उन्न खुनिस के वज़ा से इसका रंग गुलाबी होता है साथ ही यहाँ कोई तरह के सस्थ लाफ पोशे सकता है सस्थ के लाफ पोशे सकता है यह तीन प्रकर की ब्लेक सल्ट होता है कला बला ब्लेक सल्ट मतलब कला बला नमक हिमेला ब्लेक सल्ट काला रिशुल नमक ये तिन बोगर का सोल्ट होता है अभी बात करते हैं आपका इसका फेरा के उपर ये क्या-क्या बीमारी का इलास कर सकता है ये मेंली सिने की जलन से रहाट तो इसका बारे में थोड़ा बाता रहता है जिन लोगों का अक्षर सिने में जलन की समस्या होती है उनके लिए काले नमक का सवन फाइडामन सबित हो सकता है एक बेग्यनिक रिशास के मुटाबिक काले नमक में आईरन की फरपूर मत्रा पाये जाती है जो सिने की जलन से रहाट दिलाता है दिलाने में काम कर सकता है फिलहाल इस पर अभी और सोर्ट की वावस्ता के ताकी पटासला की आईरन की स्तरा काम करता है यह हो गया एक दो मोधूमों के लिए डाविटिस काला नमक खाने के फैडा मोधूमों के रुग्यों के लिए भी होए सकते है मोधूमों की स्थिती में श्रिफ कौम मत्रा में सिनी ही नहीं बलकि कौम मत्रा में नमक का इस्तेमल करने की सला भी जी जाती है इसे में कला नमक का उपजुक अच्छा हिस हो सकता है क्योंकि इसमें समनन नमक के मुकाबल कौम मत्रा में सोद्याम हो जिसके बारे में लिखे लेख में जनकारी दी गई है तर तीन नमबर वाजन के लिए कला नमक के फैड़े में पूछी जिन समनना नमक के साथ पर कला नमक का उपजुक करने से वाजन में कौमी आ सकती है सारे नमबर कॉप्स और पेट फुलने से रहाट कॉप्स और पेट फुलने की समस्यों के लिए भी काला नमक का फैदा देखे जा सकते हैं एक मेडिकल रिशार्ज ने मुटाबिक कॉप्स के लिए इलाज में विभीनो प्रोकर के आयर्वेडिक सुन का उपजुक किया जाता है जिसमें मुख्वा रूप में काला नमक सामिल होता है पास नमबर रक्तोस अब के लिए हाई ब्लाट पेशर काले नमक के सास्तो अगलाफ की बात करें तो ब्लाट पेशर यानी रक्तोस अब का भी जिजिक करता ज़रूरी होता है और डोसल अहर में औरिक मत्रा में सुधियाम के सावन करने से रक्तोस अब बढ़ सकता है 6. मंखो पेखियों के एंठोन से रहा ये होगा 6 नमर 7. बच्चों के लिए काला नमक के फाइडे काले नमक के सास्तो लाफ बच्चों के लिए भी हो सकता है एक बग्यनिक खोट के उनुशार बच्चों के लिए आडार में सुधियाम की मत्रा को मत्कौम करने की सला दी जाती है ताकि उन्हें हिदोशंगबंडी जोशिम से दूर रख सके इसे में काला नमक का उपजुब बच्चे के लिए बहतर सबित हो सकता है तो यह होगे साथ नमबर अब आठ नमबर पासंटंटर के लिए काला नमक के फाइदे पासंटंटर हाजमी होने में भी इसका काम करता है जिन लोगों का पासंटंटर ठीक नहीं होता है बलक सल्ट के फाइदे उनके लिए ही होते है एक पुएकेनिक रिशार्श के और निसर कलेनमग के लेक्सेटिफ लेक्टेशिप गुन होने के साथ शाथ पासन्ट तंटर की समस्या के रहत देने का गुन भी होता है इससे पासन्ट से जूरी समस्यों का निदान हो सकता है फिलहाल इस संबंध में जड़ा सोठ उपलब्दों नहीं है तो होगे आठ नमबर अभी होगे नो नमबर तफसा के लिए कला नमक, इसकीन पर कला नमक का क्या काम है कला नमक के फाइदा तफसा पर भी दिखाया दे सकती है यहाँ कोई प्रक्रितिक मिनरल से संबंध समरिध है जिस कारण इसे सक्रप और रप्स रप्पा की तरह उपजो करने से मीतक कोशिकवों को हटाने में मदद मिल सकती है कला नमक तफसा की प्रक्रितिक बननावत के शुरक्षित रखकर समक परदन कर सकता है तरस नमबर बालों के लिए भी यह बूर्ट फेदा मने कला नमक का फाइड़ा बालों के लिए भी हो सकता है कला नमक यानि रख सल्ट में क्लिंजिंग और एक्साफोली फेलीटिंग गुन हता है जो स्किल्प और बालों के सफ करने का काम कर सकता है इसके अलाबा नमक जुकत पानी से बाल्ट होने पर बालों की कॉंडिशनिंग हो सकती है फिल्हाल बालों के लिए कला नमक के लाफ के संबद में और सुट की अवस्चकता है यह दोस नमबर अब यह आगे है कला नमक का साइड एफेक कला नमक का क्या क्या साइड एफेक हो सकते है वो भी बाता देता है कला नमक के साइड एफेक कला नमक के साइड एफेक उन्युसारी उसकी मात्रा पर निर्भर करता है अगर कोई इस नमक का स्यावर और इक मात्ता करता है तो कला नमक से नुक्सान हो सकता है फिल्हाल इस संबद में वेगनिक सोट की कुमी हो है और ये सबन्न नमक या काले नमक में मोज़ुद समन्न तब्बों के अधार पर सबदानी के तोर पर बाटा गया है ये में लिए उस्चरक्टसब, हीडर रोग, किद्नी से जुरी समस्य, पठ्री, स्ट्रोक, पेट का कैंसर, मटली या उल्टी ये सब आपका साइड एक हो सकता है, इसको इस्तेमल करो लेकिन जड़ा इस्तेमल बट करने के लिए बोला है ये बहुत बिमारी का काम करता है, बहुत फेडा मन है ये, ये ही मसल में मिलता है पहाड या उनसल में, इससे ये निकलता है तो यही था आज का वीडियो ब्लेक सोल्ट के अपर अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कोमेंट शेयर से स्काइब जरूर कर दिन है तो आज के लिए बाई बाई